नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका read and pass GS में स्वागत है। और इन दिनों जो है हम कांस्टेबल परीक्षा के लिए GS से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों का समाधान कर रहा हूँ। तो आज बोर्ड पे फिर सिलेक्टेड आपका लगभग 25 क्वेश्चन है जिसका हम समाधान करने जा रहे हैं। तो आप ध्यानपूर्वक प्रश्नों को सुनेंगे और उसको रिमेंबर करेंगे। तो पहला जो आपका प्रश्न है वो कहता है कि शेरे पंजाब के नाम से जाना जाता है, यानी शेरे पंजाब के नाम से कौन जाना जाता है। तो आपको बता दें कि लाला लाजपत राय जो गरम दल के नेता थे उन्हें शेरे पंजाब के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा आपका लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय, लाजपत राय। दूसरा जो आपका प्रश्न है कहता है गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था। तो आप बता दें कि गुलाम वंश का जो संस्थापक था वो कुतुबुद्दीन ऐबक था, जो आपका 1206 में गद्दी पर बैठा था। यह मोहम्मद गौरी का आपका गुलाम था और इसी ने जो है गुलाम वंश की स्थापना की थी। आप बता दें कि इसकी मृत्यु आपका 1210 ईस्वी में चौगान खेलते समय घोड़े के से गिर जाने के कारण हुआ। तो यहाँ पे जो उत्तर हो जाएगा आपका गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था, तो कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन आपका ऐबक था, है ना। तो याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसके बाद कहता है कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी। तो मगध की जो प्रारंभिक राजधानी थी वो आपका राजगृह थी। कहाँ थी? राजगृह। राजगृह, इसको गिरिब्रज भी कहा जाता था, यानी राजगीर को गिरिब्रज भी कहा जाता था। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि मगध की जो प्रारंभिक राजधानी थी वो आपका राजगृह थी। बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में रहता है कि पटना, तो यहाँ पे आप दिमाग में रखिएगा कि जो आपका राजधानी थी वो कहाँ थी, आपका राजगृह थी। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न कहता है कि लाल बाल पाल कौन थे। तो आपको याद रखिएगा कि गरम दल के नेता थे, गरम दल के नेता, गरम दल के नेता, यानी लाल बाल पाल जो थे वो आपका गरम दल के नेता थे। इसके बाद आपका रिवॉल्वर के आविष्कारक कौन थे, तो बहुत इजी है, कोल्ट महोदय थे, कोल्ट जिन्होंने रिवॉल्वर का आविष्कार किया था। इसके बाद कहता है कि वीरभूमि किसकी समाधि है, यानी वीरभूमि जो आपका जगह है वहाँ पर किसे आपको समाधिकृत किया गया था, तो आपका उत्तर हो जाएगा राजीव गांधी। तो याद रखिएगा राजीव गांधी, यानी वीरभूमि जो है वो आपका राजीव गांधी से जुड़ा हुआ है। कहता है बांग्लादेश का सीमा भारत के अलावे और किस देश से जुड़ता है। तो अगर आपको मैप क्लियर होगा, भारत के आपके मैप दिमाग में होगा, तो आप पूर्वोत्तर भारत में जाएंगे तो बांग्लादेश से देखिएगा कि जस्ट आपका नीचे में जो आपका जुड़ा हुआ है वो आपका म्यांमार जुड़ा हुआ है। कौन जुड़ा हुआ है? म्यांमार, म्यांमार।
म्यांमार, जिसको हम लोग बर्मा भी बोलते हैं ना, प्राचीन काल में इसको हम लोग बर्मा भी कहते थे। कहता है इस्पात मिश्रण है तो आपका लोहा और कार्बन का, लोहा और कार्बन का और कार्बन का, यानी जो आपका ये जो है इस्पात जो मिश्रण है वो आपका लोहा और कार्बन का। फिर कहता है पंचतंत्र के लेखक कौन है, तो पंचतंत्र का जो लेखक थे या हैं, है ना, थे ही कहिए थे, वो आपका विष्णु शर्मा थे, विष्णु शर्मा। ये काफ़ी आपका फेमस बुक है, हमेशा एग्ज़ाम में पूछा जाता है, काफ़ी इसमें इंटरेस्टेड आपका कहानियाँ हैं, आपका बहुत ज्ञानवर्धक कहानी है। तो हमेशा प्रश्न आता है कि पंचतंत्र का लेखक कौन है, तो विष्णु शर्मा है। कहता है व्यक्तिगत सत्याग्रह जो 17 अक्टूबर 1940 को शुरू किया था वो आपका विनोबा भावे किए थे, विनोबा विनोबा भावे किए थे। तो याद रखिएगा विनोबा भावे ने आपका व्यक्तिगत सत्याग्रह का शुरुआत किया था। इसके बाद हम लोग अरावली की बात करते हैं। अरावली आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे पुराना पर्वत है जो लगभग 60 से 70 करोड़ बरस पहले बना है और यह दुनिया का सबसे आपका पुराना अवशिष्ट पर्वत के रूप में जाना जाता है। मुख्य रूप से ये आपका राजस्थान में है। इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है आपका गुरु शिखर है। गुरु शिखर क्या है? गुरु शिखर 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है गुरु शिखर। तो याद रखिएगा कि अरावली की सबसे ऊंची जो चोटी है आपका गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई जो है आपका 1722 मीटर है। फिर कहता है खनिजों का घर कहा जाता है, यानी भारत का कौन सा राज्य है जिसको खनिजों का घर कहा जाता है? तो आपको बता दें छोटा नागपुर का पठार जो है, छोटा नागपुर का पठार। अगर हम इसकी बात करें, अगर आप देख लें तो अगर झारखंड जो है आपका राज्य है, आपका मुख्य रूप से आपका छोटा नागपुर के पठार में ही आपका स्थित है। तो उत्तर आपका होगा छोटा नागपुर का पठार। इसको खनिजों का घर कहा जाता है। किसी प्रकार की खनिज की अगर हम चर्चा करते हैं तो यहाँ पे आसानी पूर्वक मिल जाता है, है ना, जिसमें आपका अबरख हो, कोयला हो, लोहा हो, तो ये सारे आपका महत्वपूर्ण खनिज आपका अत्यधिक रूप में मिलता है, इसलिए इसको हम लोग खनिजों का घर भी कहते हैं। इसके बाद कहता है कि धरती पर या ब्रह्मांड में समय, स्थान तथा पदार्थ की उत्पत्ति कब हुई, यानी समय का उत्पत्ति कब हुआ, पदार्थ का उत्पत्ति कब हुआ और इसके बाद स्थान का उत्पत्ति कब हुआ। तो आपको बता दें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि समय, स्थान तथा पदार्थ की उत्पत्ति जो हुआ है वो आपका बिग बैंग थ्योरी के बाद हुआ है। बिग बैंग थ्योरी यानी बिग बैंग थ्योरी जिसका आपका प्रतिपादन जॉर्ज लेमतेरे ने किया है और इन्होंने बताया कि ब्रह्मांड का निर्माण कैसे हुआ है। हम ब्रह्मांड चैप्टर में पढ़ेंगे तो काफ़ी डिटेल्स जानेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल जानिए कि आपका समय, स्थान और पदार्थ का जो उत्पत्ति हुआ वो आपका बिग बैंग थ्योरी यानी उसके घटना के बाद ही हुआ। इसके बाद कहता है हब्बल सिद्धांत क्या है? तो हब्बल सिद्धांत जो है वो आपका ब्रह्मांड के प्रसार से जुड़ा हुआ है, यानी हब्बल सिद्धांत में किसका यह किया जाता है अध्ययन? ब्रह्मांड के प्रसार से किया जाता है, यानी दिन प्रतिदिन जो है आपका ब्रह्मांड है वो फैलता जा रहा है, भागता जा रहा है। दो ग्रहों के बीच की दूरी धीरे धीरे बढ़ते जा रही है, दो तारों के बीच की दूरी बढ़ते जा रही है, दो आपका जो पिंड है उसके बीच की दूरी बढ़ती जा रही है। तो इस सिद्धांत पे कार्य करता है आपका हबल सिद्धांत, है ना। तो इसको आप स्क्रीनशॉट खींच लें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न में हम लोग चर्चा करते हैं और नेक्स्ट प्रश्न जो है वो है आपका कि सागर में सामान्यतः लवण का प्रतिशत कितना होता है। यानी अगर हम सागर का जल की बात करें तो औसतन उसमें लवण का प्रतिशत कितना होता है, तो आपका उत्तर होना चाहिए पैंतीस प्रतिशत, यानी पैंतीस प्रतिशत जो है आपका सागर में लवण का प्रतिशत होता, औसतन की बात किया जाए, है ना। ऐसे अगर आप देखिएगा मृत सागर की बात करें या फिर कैस्पियन सागर की बात करें तो आपका नमक का परसेंटेज में काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा, लेकिन अगर हम औसत की बात करें तो पैंतीस प्रतिशत। इसके बाद कहता है पृथ्वी से सूर्य के बीच की औसत दूरी जो है आपका पंद्रह करोड़ किलोमीटर है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर है। ये दूरी जो है आपका घटते बढ़ती है क्योंकि जो आपका पृथ्वी है वो अंडाकार रूप में आपका ग्रह अपने जो आपका सौरमंडल है उसका चक्कर लगाती है या फिर सूर्य का चक्कर लगाती है। तो ये जो आपका अंडाकार रूप में चक्कर लगाने के कारण जो आपका उसका दूरी घटते बढ़ते रहता है। तो औसतन की बात यहाँ पे करें तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर है। कहता अजात शत्रु किस वंश का है? तो अजात शत्रु जो है आपका हर्यक वंश का। किसका है? हर्यक वंश का। हर्यक वंश का जो संस्थापक था वो आपका बिंबिसार था और इसी बिंबिसार की हत्या करके अजातशत्रु जो है गद्दी पर बैठा था। आपको बता दें कि हर्यक वंश को पितृहंता वंश भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे जो भी उत्तराधिकारी आया अपने पूर्वज यानी अपने पेरेंट्स को मार करके आया, इसलिए हम लोग हर्यक वंश को पितृहंता वंश भी कहते हैं। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है कि ऑपरेशन फ्लड का आपका संबंध है श्वेत क्रांति से। किससे है? श्वेत क्रांति से। श्वेत क्रांति यानी दूध के उत्पादन से। तो या तो आपको दूध के उत्पादन भी उत्तर दे सकता है या श्वेत क्रांति भी दे सकता है। यहाँ पे याद रखिएगा कि ऑपरेशन फ्लड यानी दूध की नदियाँ बहा देना, तो याद रखिएगा ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति से। इसके बाद भूमध्य रेखा पर जी का मान ज़्यादा या कम होता है। तो आपको बता दें कि भूमध्य रेखा से जैसे ही हम लोग उत्तर की ओर बढ़ते हैं या दक्षिण की ओर बढ़ते हैं या ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तो जी का मान बढ़ता है। और अगर हम विषुवत रेखा की बात करें या भूमध्य रेखा की बात करें या इक्वेटर की बात करें या जीरो डिग्री अक्षांश की बात करें, सभी एक ही नाम है। तो इस पर जो है आपका कम होता है। क्या होता है? कम होता है, है ना। और आगे हम बढ़ते हैं अगर ध्रुव की ओर तो ये बढ़ता है। इसके बाद कहता है मैक अंकों का प्रयोग वेग के संबंध में किया जाता है, यानी मैक अंकों का प्रयोग जो है वायुयान की गति को निर्धारण में, यानी वायुयान की गति में किया जाता है। याद रखिएगा मैक जो संबंधित है वो वायुयान से संबंधित है। कहता है प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है तो किसके से? तरंग दैर्घ्य से। तरंग दैर्घ्य से ही हम लोग पता कर लेते हैं कि आकाश का जो रंग है उसका क्या कलर है, ठीक है। इसके बाद कहता है लैमार्क व है ना ट्रेविरेनस ने किस शब्द का प्रयोग किया? तो ये दोनों जो है पहली बार जो है बायोलॉजी शब्द का प्रयोग किया है। तो सबसे पहले बायोलॉजी शब्द का जो प्रयोग करने वाला है वो आपका लैमार्क और ट्रेविरेनस है। इसके बाद कहता है Nehru Tibet and China, Nehru Tibet and China के लेखक कौन है? तो अवतार सिंह भसीन, अवतार अवतार सिंह भसीन, यानी अवतार सिंह भसीन जो है ये आपका नेहरू तिब्बत एंड चाइना पुस्तक के लेखक है। इसके बाद मानसून शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो अरबी शब्द से हुई है। किससे हुआ है? अरबी शब्द से, यानी अरबी शब्द से उत्पत्ति हुआ है मानसून शब्द का। इसके बाद कहता है विश्व का सबसे छोटा देश कौन है? तो विश्व का सबसे छोटा जो आपका देश है वो आपका है वेटिकन सिटी। कौन है? वेटिकन सिटी, यानी वेटिकन सिटी, यानी वेटिकन सिटी जो है विश्व का सबसे छोटा देशों में से एक है। वेटिकन सिटी जो है इसका आबादी भी आपका मात्र 900 है और यह लगभग है कि हाफ किलोमीटर से थोड़ा सा बड़ा देश है। और ये जो है पोप के लिए यानी चर्च के लिए काफ़ी आपका फेमस है। तो याद रखिएगा विश्व का सबसे छोटा देश जो है या जनसंख्या में पूछे या क्षेत्रफल में पूछे तो आपका वेटिकन सिटी हो जाएगा, है ना। मानसून शब्द का उत्पत्ति किससे हुआ? तो अरबी शब्द, है ना, अरबी शब्द से मानसून शब्द का उत्पत्ति हुआ, जिसका अर्थ हुआ हवाओं का उलटफेर। तो काफ़ी आपका सेलेक्टेड प्रश्न था, इसको आप स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं या बड़ा करके देख सकते हैं और बार-बार इसे रिमाइंड करें ताकि आपको आसानी से ये याद हो जाए। धन्यवाद।